महिला पर एसिड फेंकने की धमकी देकर बलात्कार करने का मामला सामने आया है, जिसमें कार्रवाई करते हुए दुर्ग पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर जुडिशियल रिमांड पर भेज दिया है।
दुर्ग के मोहन नगर थाना अंतर्गत एक महिला पर एसिड फेंकने की धमकी देकर बलात्कार करने का मामला सामने आया है। आरोपी ने महिला को उसके घर से जबरन अपनी बाइक पर बैठाकर भिलाई के पावर हाउस के एक लॉज में लेके गया, जहाँ पाँच घंटे तक उसे बंधक बनाकर रखा और दुष्कर्म भी किया। दरअसल पूरा मामला 8 नवंबर 2022 का है, जब दुर्ग के शंकर नगर में रहने वाले सुनील महोबे दुर्ग शंकर नगर की ही रहने वाली एक महिला के घर जाकर पहले तो उससे बातचीत की, फिर उसे अपनी बाइक में बैठाकर भिलाई के पावर हाउस ले गया, जहाँ उसे लॉज में ले जाकर उसके साथ दुष्कर्म की कोशिश की। जब महिला ने इसका विरोध किया तो चेहरे पर एसिड फेंकने को लेकर उसे डराया, धमकाया और उसके बाद भी उसे मौका मिलता रहा, जब उसे लॉज में ले जाकर दुष्कर्म करता रहा। इसी मामले से तंग आकर महिला ने कल देर रात मोहन नगर थाने में एक लिखित शिकायत दर्ज कराई और पूरी घटना बताई, जिसके बाद पुलिस ने तत्काल एक्शन लेते हुए आरोपी को हिरासत में ले लिया और साथ ही जुडिशियल रिमांड पर जेल भेजा जा रहा है। आरोपी को हिरासत में लेकर जुडिशियल रिमांड पर भेजा जा रहा है। इस मामले में मोहन नगर टीआई विपिन रंगारी ने अपनी प्रतिक्रिया दी है।
पीड़िता द्वारा दिनांक 12 मार्च को थाना मोहन नगर में उपस्थित आकर एक लिखित आवेदन पत्र पेश किया गया है कि उसके साथ में सुनील मोहबे निवासी शंकर नगर द्वारा उसके साथ में आठ ग्यारह दो हजार बाईस को बलात्कार किया गया था और उस आवेदन पत्र के आधार पे थाना मोहन नगर में अपराध दर्ज किया गया है। आरोपी को पुलिस द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया है और उसको जुडिशियल रिमांड पर भेजा जा रहा है।
ग्रैंड ACN न्यूज़ के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की रिपोर्ट।